नमस्कार व्यूअर्स, मैं डॉक्टर दीपक कोई न्यूज़ रिपोर्टर नहीं हूँ और न ही आज कोई सिर्फ खबरें सुनने वाला हूँ। अब एक खबर बवासीर से रिलेटेड है तो मेरा फर्ज बनता है कि आप लोगों को जागरूक करूँ HIV/AIDS और बवासीर यानी Piles के बारे में। इन दो बीमारियों के नाम सुनते ही लोग घबरा जाते हैं। इन बीमारियों के बारे में अलग-अलग भ्रांतियां यानी मिथ्स भी बहुत फैले हुए हैं। ऊपर से अगर पाइल जैसा रोग हो जाए तो मरीज की तकलीफ आप इमेजिन भी नहीं कर सकते। पहले आपको मैं शॉर्ट में बता दूं कि ये बीमारी है क्या, फिर डिटेल में बताएंगे कि क्या वाकई HIV और बवासीर में कोई संबंध है। HIV क्या है? HIV का मतलब है ह्यूमन इम्यूनोडेफिशिएंसी वायरस। यह वायरस एड्स का कारण बनता है, यानी HIV से आगे जाकर एड्स हो सकता है। लेकिन इस फील्ड में बहुत सारी एडवांस रिसर्च हो गई है और सरकार ने भी आम जनता को जागरूक करने के लिए बहुत अभियान चलाए हुए हैं, जिससे HIV पेशेंट्स अपनी ज़िंदगी भरपूर जी सकते हैं। दरअसल मानव शरीर की रक्षा प्रणाली को प्रतिरक्षा प्रणाली या इम्यून सिस्टम कहा जाता है। यह कई वायरस और बैक्टीरिया से हमारे शरीर को लड़ने की ताकत देती है। HIV इसी इम्यून सिस्टम की सेल्स यानी कोशिकाओं पर हमला करके इसे कमजोर करता है और मरीज किसी भी बीमारी को झेल नहीं पाता। एड्स क्या है? अब जानते हैं कि एड्स कौन सी बीमारी होती है। एड्स का मतलब एक्वायर इम्यूनोडेफिशिएंसी सिंड्रोम। यह HIV संक्रमण की सबसे अंत में होने वाली स्टेज है। क्या HIV और Piles के बीच कोई संबंध है? अब जानते हैं कि इन बीमारियों से बवासीर का क्या-क्या संबंध हो सकता है। देखिए, एक आम आदमी की तरह एक HIV पेशेंट को भी Piles फिस्टुला फिशर में कोई भी बीमारी हो सकती है, लेकिन क्योंकि HIV या कोई अन्य स्थिति जो हमारी ह्यूमन सिस्टम को कमजोर करती है, इसलिए इन्फेक्टेड हेमोरॉइड्स के रिस्क को बढ़ा सकती है, मतलब इन्फेक्शन बढ़ जाता है। बवासीर का इलाज करने वाले प्रोसीजर के बाद भी इन्फेक्शन डेवलप हो सकते हैं। मतलब HIV के कारण बवासीर नहीं होता, लेकिन उसके कारण एनोरेक्टल एरिया में इन्फेक्शन हो जाते हैं जो क्योर करने में मुश्किल हो जाते हैं। तो आप ये बात समझ लीजिए कि HIV इन्फेक्शन आमतौर पर सीधे बवासीर यानी गुदा के आसपास नसों के सूजन का कारण नहीं बनता है, लेकिन पुरानी कब्ज, दस्त, दवाओं के दुष्परिणाम, ट्यूमर या आंत का या पेल्विक रीजन में इन्फेक्शन जैसी सिचुएशन में बवासीर होने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। HIV संक्रमित रोगियों में बवासीर के आगे बढ़ने के उपचार के लिए TST यानी टिश्यू सिलेक्टिव थेरेपी स्टेपलर एक प्रभावी और सुरक्षित तकनीक है। TST यानी tissue selective therapy stapler is an effective and safe technique for treatment for prolapse haemorrhoids in HIV infected patient.
HIV या कोई अन्य स्थिति जो इम्यून सिस्टम को कमजोर करती है, इन्फेक्टेड हेमरॉइड्स के जोखिम को बढ़ा सकती है। What are the symptoms? लक्षण क्या है? यदि आपको इन्फेक्टेड हेमरॉइड्स है तो बवासीर के सभी टिपिकल सिम्टम्स दिख सकते हैं। इन लक्षणों में शामिल है मलत्याग के बाद शौचालय में या आपके टिश्यू पर थोड़ी मात्रा में रक्त मिलेगी। एनस या गुदा के आसपास सूजन के साथ साथ गुदा के अंदर और आसपास खुजली और दर्द भी होगा, खासकर जब मलत्याग के दौरान बैठे या जोर करना पड़े। कभी-कभी गुदा के आसपास की स्किन यानी त्वचा के नीचे एक गांठ सी बन जाती है। इन सब सिम्टम्स के अलावा अगर इन्फेक्शन के कुछ और लक्षण भी मरीज को सहन करने पड़ते हैं, जैसे बुखार, दर्द जो स्टैंडर्ड हेमरॉइड ट्रीटमेंट के बाद भी बदतर हो जाता है, गुदा के आसपास खासकर इन्फेक्शन की जगह के पास लाल हो जाता है। यदि एक HIV के मरीज को ये सिम्टम्स नजर आते हैं या जरा सा भी संदेह है कि उनका बवासीर संक्रमित यानी इन्फेक्टेड हो गया है तो डॉक्टर को मिलने में जरा भी देर ना करें। एक इन्फेक्शन से सीरियस कॉम्प्लिकेशन हो सकती है, जैसे कि पेरिटोनाइटिस। यह एब्डोमिनल वॉल और इंटरनल ऑर्गन्स के लिए लाइफ थ्रेटनिंग इन्फेक्शन यानी जानलेवा संक्रमण हो सकता है। आपको वार्न कर दूं कि ये इन्फेक्शन बहुत ही तेजी से फैलता है क्योंकि एक HIV मरीज की इम्यूनिटी कमजोर होती है। How to diagnose an infected haemorrhoids? संक्रमित बवासीर का निदान कैसे करें? बवासीर के संक्रमण को डायग्नोसिस करने के लिए आपका डॉक्टर आपके मेडिकल हिस्ट्री और करंट सिम्टम्स को स्टडी करेगा। बुखार जैसे सिम्टम आपके डॉक्टर को डायग्नोसिस करने में मदद कर सकते हैं। संक्रमण के विजिबल लक्षणों की जांच के लिए एक फिजिकल एग्जामिनेशन भी किया जाता है, जैसे कि बवासीर के आसपास रेडनेस। यदि आपके पास एक प्रोलैप्स इंटरनल हेमरॉइड्स है तो आपका डॉक्टर संक्रमित होने से पहले इसे हटाने का डिसीजन ले सकता है। यदि इन्फेक्शन यानी संक्रमण का डाउट होता है तो व्हाइट ब्लड सेल काउंट की गिनती जैसे ब्लड टेस्ट भी किए जाते हैं। कम डब्ल्यूबीसी संक्रमण का संकेत दे सकता है। कुछ और एडिशनल टेस्ट जैसे कि यूरिनलाइसिस या एक्सरे इन्फेक्शन को देखने के लिए किया जा सकता है। इन टेस्ट से पता चलता है कि इन्फेक्शन शरीर के अन्य भागों में फैला है कि नहीं या कितना फैला गया है। How to prevent an infected haemorrhoids? संक्रमित बवासीर को कैसे रोकें? इन्फेक्टेड यानी संक्रमित बवासीर को रोकने का सबसे अच्छा तरीका है कि किसी भी प्रकार के बवासीर होने से बचा जाए। एक high fibre diet 20 to 35 gram daily और बहुत सारे फ्लूइड्स बवासीर को रोकने में मदद कर सकते हैं। हेल्दी वेट बनाए रखना, लगातार एक जगह घंटों बैठने से बचना, एरोबिक एक्टिविटीज सहित रेगुलरली एक्सरसाइज करना जैसे तेज चलना, टेनिस या नृत्य, जरूरत पड़ने पर जल्द से जल्द बाथरूम जाना, क्योंकि मलत्याग में देरी करने से भी मल का निकलना मुश्किल हो जाता है। यदि आपको बवासीर है तो लक्षण दिखते ही डॉक्टर को दिखाकर आप अपने इन्फेक्शन को रिस्क को कम कर सकते हैं। हल्के लक्षणों का इलाज काउंटर पर मिलने वाले पेड़ और मलहम के साथ साथ अच्छी स्वच्छता और गर्म सिट्ज़ बाथ से किया जा सकता है।
संक्रमण के चांसेस को कम करने के लिए अपने डॉक्टर की सलाह मानें। यदि आपको एक प्रक्रिया के बाद एंटीबायोटिक प्रिस्क्राइब है तो दवाओं का पूरा कोर्स लें और जल्दी बंद ना करें। यदि आपको एंटीबायोटिक दवाओं से साइड इफेक्ट होते हैं तो अपने डॉक्टर से कांटेक्ट करके दूसरी अल्टरनेटिव दवा लें। How to treat an infected haemorrhoid. संक्रमित बवासीर का इलाज कैसे करें? एक एंटीबायोटिक जैसे कि डॉक्सीसाइक्लिन यानी डॉक्सटेरिक का यूज एक इन्फेक्टेड हेमोरॉइड या इन्फेक्टेड टिश्यू के इलाज के लिए किया जाता है, जो एक बवासीर को हटाने की प्रोसीजर के कारण होता है। कुछ एंटीबायोटिक की स्पेसिफिक टाइप आपके इन्फेक्शन की गंभीरता और कुछ दवाओं के साथ मरीज को होने वाली किसी भी समस्या या एलर्जी पर डिपेंड करता है। गंभीर मामलों में बवासीर के आसपास या पेट के भीतर इन्फेक्टेड टिश्यू को हटाने के लिए सर्जरी आवश्यकता हो सकती है। इसे डेब्रीमेंट कहा जाता है और यह शरीर को इन्फेक्शन से उबरने में मदद कर सकता है। दवाओं और संभावित सर्जिकल प्रक्रियाओं के अलावा घरेलू उपचार लक्षणों को दूर करने में मदद कर सकते हैं, जैसे कि एनस के आसपास आइस पैक्स या cold compresses, oral pain relievers और नंबिंग पैड्स। इसके अलावा अपने डाइट को एडजस्ट करने से मलत्याग के दौरान कम स्ट्रेन हो सकता है। चलते चलते मैं पाइल स्पेशलिस्ट की हैसियत से आपको एडवाइस करूंगा कि किसी भी प्रकार के घरेलू उपचार को आजमाने से पहले हमेशा अपने डॉक्टर से जांच कराएं। आप इन्फेक्शन फैलने का जोखिम नहीं उठाना चाहते हैं या आप जो मेडिकल ट्रीटमेंट प्राप्त कर रहे हैं उसमें इंटरफेयर नहीं करना चाहिए। यदि आपको बवासीर की पर्सनल या फैमिली हिस्ट्री है तो आपको भविष्य में बवासीर होने की ज़्यादा पॉसिबिलिटी है। हालांकि एक बार इन्फेक्टेड बवासीर होने का मतलब यह नहीं है कि बाद में बवासीर के इन्फेक्टेड होने की अधिक पॉसिबिलिटी है। सिर्फ और सिर्फ की सिम्टम्स और ट्रीटमेंट पर ध्यान देना चाहिए। संक्रमण की गंभीरता यह निर्धारित करेगी कि इसे ठीक होने में कितना समय लगता है और यदि उपचार के लिए एंटीबायोटिक दवाओं से अधिक की आवश्यकता होगी। डॉक्सीसाइक्लिन का एक सप्ताह का कोर्स पर्याप्त हो सकता है, लेकिन एक गंभीर संक्रमण के लिए लंबे कोर्स या अतिरिक्त दवाओं की आवश्यकता हो सकती है। उपचार के दौरान अपने चिकित्सक से संपर्क करने से आपकी जटिलताएं की संभावना कम हो जाएगी। यदि आपके पास बवासीर का व्यक्तिगत या पारिवारिक इतिहास है तो आपको भविष्य में बवासीर होने की अधिक संभावना है। हालांकि एक बार संक्रमित बवासीर होने का मतलब यह नहीं है कि बाद में बवासीर से संक्रमण होने की अधिक संभावना है। कुंजी लक्षणों और उपचार पर जल्दी ध्यान देना चाहिए। धन्यवाद।